Hello friends, welcome to my YouTube channel Infinity Knowledge. आज के वीडियो के अंदर हम प्रूव करने वाले हैं कि sine square theta plus cos square theta equals to one कैसे होता है। तो आइए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। यहाँ पे मैं जो प्रूफ है कि sine square theta plus cos square theta equals to one कैसे होता है, ये मैं दो तरीके से करने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम पहले तरीके की तरफ और चलते हैं। यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, पहले तरीके के अंदर की एक परपेंडिकुलर ट्रायंगल लेता हूँ, जिसके अंदर मैं इस एंगल को मानता हूँ थीटा। तो ये अगर थीटा होगा तो ये हो जाएगा हमारा परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा हमारा बेस और ये हो जाएगा हमारा हाइपोटेनस, यानी लंब आधार कर्ण, क्योंकि थीटा के सामने की जो भुजा है वो हमारी लंब होती है, इसलिए ये लंब है। लंब को मैंने एल से यहाँ पे शो किया है, ये हमारा आधार है, इसको मैंने ऐसे शो किया है, और ये हमारा कर्ण है, इसको मैंने कैसे यहाँ पे शो किया है। अब यहाँ पर जो हमारे परपेंडिकुलर ट्रायंगल है, इसके अंदर जो साइन थीटा है हमारा, वो रेशियो होता है लंब और कर्ण का, यानी जो परपेंडिकुलर ट्रायंगल है जिसके अंदर ये हमारा थीटा है, तो इस परपेंडिकुलर ट्रायंगल के अंदर जो हमारा लंब और कर्ण का जो रेशियो होता है उसको हम बोलते हैं साइन थीटा। इसी तरह जो कोस थीटा होता है इस परपेंडिकुलर ट्रायंगल के अंदर, वो होता है आधार और कर्ण का रेशियो। तो जो कोस थीटा है हमारा वो इक्वल हो जाएगा ए बाई के के। अब पाइथागोरस प्रमेय से हम जानते हैं, या पाइथागोरस थ्योरम से हम जानते हैं कि जो के स्क्वायर है वो इक्वल टू होगा L square plus A square के, यानी जो कर्ण स्क्वायर है वो इक्वल टू होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, या हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, इस इक्वेशन के अंदर इस इक्वेशन को दोनों तरफ हम के से के स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे। तो के स्क्वायर से जब हम इस इक्वेशन को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन, और यहाँ पे आ जाएगा एल बाई के का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे आ जाएगा ए बाई के का होल स्क्वायर। और यहाँ से हम जानते हैं कि L by K equal to हमारा साइन थीटा और A by K equal to हमारा कोस थीटा। तो यहाँ पे इस फॉर्मूले के अंदर हम एल बाई के और ए बाई के की वैल्यू रख देते हैं। तो जो वन है हमारा वो इक्वल टू आ जाएगा यहाँ पे साइन थीटा का स्क्वायर प्लस कोस थीटा का स्क्वायर। तो यहाँ से आ गया हमारा sine square theta plus cos square theta equals to one. तो ये हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया कि sine square theta plus cos square theta equals to one कैसे होता है। बड़ा आसान प्रूफ था। अब इसी फॉर्मूले से हम दो फॉर्मूलों का और प्रूफ करने वाले हैं। तो इस फॉर्मूले के अंदर हम क्या करते हैं कि दोनों तरफ साइन स्क्वायर थीटा का भाग दे देते हैं या फिर दोनों तरफ साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर देते हैं। तो sine square theta plus cos square theta, इसको मैंने डिवाइड कर दिया साइन स्क्वायर थीटा से, और इधर भी मैंने इसको साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दिया। अब साइन स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा ये कितना हो जाएगा वन, और यहाँ पे कोस स्क्वायर थीटा अपॉन ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और equal to one plus one upon sine square theta equal to हो जाएगा हमारे पास कोसेक स्क्वायर थीटा के। तो ये बन गया हमारा one plus cos upon sine equal to होता है हमारा cot cot square theta equal to हो गया हमारे पास कोसेक स्क्वायर थीटा के। तो हमारा ये एक और फॉर्मूला आ गया जहाँ पे हमारा फॉर्मूला आया है one plus cot square theta equal to cosec square theta. अब नेक्स्ट हम इसी फॉर्मूले से एक और फॉर्मूले का प्रूफ करते हैं। तो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, दोनों तरफ कोस स्क्वायर थीटा का भाग दे देता हूँ इस फॉर्मूले के अंदर। तो यहाँ पे हो जाएगा sine square theta plus cos square theta divide by cos square theta equals to one upon cos square theta. तो ये हो जाएगा हमारा sine theta upon cos theta का square plus one equals to one upon cos होता है सेक, तो ये हो जाएगा sec square theta. Sine upon cos equals to होता है टेन, तो ये हो गया tan square theta plus one equals to sec square theta. तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि one plus tan square theta equals to आ गया हमारे पास सेक स्क्वायर थीटा के। तो ये हमारा एक और फॉर्मूला आ गया। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले sine square theta plus cos square theta equals to one क्यों होता है ये प्रूफ किया, और फिर इसी फॉर्मूले से हमने दो और फॉर्मूलों का डेरिवेशन कर लिया। तो ये तो हमारा यहाँ पे sine square theta plus cos square theta equals to one कैसे होता है इसको प्रूव करने का एक तरीका था। अब हम एक और तरीका यहाँ पे देख लेते हैं कि इसको हम कैसे प्रूव करें कि sine square theta plus cos square theta equals to one होता है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि एक सर्कल लेता हूँ जिसका सेंटर ओरिजिन है, जिसका सेंटर ओरिजिन है यानी ज़ीरो ज़ीरो, और जिसकी रेडियस जो है वो है आर। तो ये इसकी रेडियस are, और यहाँ पे इस एंगल को मैं मान लेता हूँ थीटा, और यहाँ पे थीटा के सामने हो गया ये परपेंडिकुलर, यहाँ पे एंगल है 90 डिग्री। इसको मैं बोल देता हूँ ओ, इसको बोल देता हूँ ए, इसको मैं बोल देता हूँ बी। तो यहाँ पर एक ये सर्कल है जिसकी रेडियस are है और जिसका सेंटर है ओरिजिन। तो इसकी जो इक्वेशन है वो हो जाएगी x square plus y square equals to r square. अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्या करेंगे कि जो पॉइंट बी है इसके कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे। तो इसके कोऑर्डिनेट हम आर और थीटा की टर्म्स के अंदर फाइंड करेंगे। तो इसके जो कोऑर्डिनेट है वो आएंगे आपके पास r cos theta comma r sine theta.
अब जो पॉइंट बी है इसके कोऑर्डिनेट ये कैसे है ये भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि जो ये ट्रायंगल है इसके अंदर कोस थीटा का फॉर्मूला लिखता हूँ। तो कोस थीटा इक्वल टू किसके हो जाएगा यहाँ पे बेस, बेस यानी O A divide by perpendicular यानी आर। तो यहाँ से जो ओ ए है वो कितना आ जाएगा आर कोस थीटा, और यहाँ पे ओ ए क्या है, ओ ए है बी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट, तो ओ ए इक्वल टू आ गया आर कोस थीटा। इसी तरह अब हम इस ट्रायंगल के अंदर साइन थीटा का फॉर्मूला लगाते हैं, तो साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा परपेंडिकुलर यानी A B divide by hypotenuse. तो यहाँ से जो ए बी है वो इक्वल टू आ जाएगा आर साइन थीटा, और यहाँ पे ए बी क्या है, जो पॉइंट बी है इसका वाई कोऑर्डिनेट, तो इसलिए वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे आ गया आर साइन थीटा। अब इसके बाद में हम क्या कहेंगे कि जो हमारा ये पॉइंट है ये सर्कल के ऊपर है, तो इसका मतलब ये सर्कल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो अब मैं इस पॉइंट को सर्कल की इक्वेशन के अंदर रख दे रहा हूँ। तो यहाँ पे एक्स की जगह कितना रखूंगा मैं, आर कोस थीटा, और वाई की जगह क्या रखूंगा मैं, आर साइन थीटा, क्योंकि ये पॉइंट हमारा जो सर्कल है इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, इसलिए मैं इस पॉइंट को सर्कल की इक्वेशन के अंदर रख दे रहा हूँ। तो यहाँ पे एक्स की जगह रखूंगा आर कोस थीटा, क्योंकि आर कोस थीटा हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है, प्लस वाई की जगह रखूंगा आर साइन थीटा, इसका स्क्वायर इक्वल टू है आर स्क्वायर के। तो यहाँ से R square cos square theta plus R square sine square theta equal to आ गया आर स्क्वायर के, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से ये फॉर्मूला बन गया हमारा cos square theta plus sine square theta equals to one, या इसको आप बोल दीजिए कि sine square theta plus cos square theta equals to one. तो यहाँ पे हमने इस वीडियो के अंदर इस फॉर्मूले को दो तरीके से प्रूव कर दिया है। तो आज की वीडियो के अंदर इतना ही फ्रेंड्स, thank you.